दोस्तों, कंप्यूटर ऑन कीजिएगा तो आपका नाम बोलेगा या किसी का भी नाम बोलेगा, आप जो लिखेंगे वो बोलेगा। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, आप डेस्कटॉप पे आ जाइए और राइट क्लिक कीजिए और उसके बाद न्यू पे जाइए। न्यू पे जाने के बाद आपको टेक्स्ट डॉक्यूमेंट पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद एक नया फाइल यहाँ पे बनेगा, उस पर डबल क्लिक करके इसे ओपन कर लीजिए और यहाँ पे कुछ टाइप करना है, वो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा जो टाइप करना है उसका, तो उसे आप वहाँ से कॉपी कर लीजिएगा और कॉपी करने के बाद इस तरह से यहाँ पे पेस्ट कर दीजिएगा। अब आपको जो कुछ भी बुलवाना होगा उसे यहाँ पे लिखना है, Welcome Raj Verma to your PC। यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं, जो आपकी मर्जी हो वो लिख सकते हैं। जब आप कंप्यूटर स्टार्ट करेंगे, कंप्यूटर स्टार्ट हो जाएगा तो ये चीज़ यहाँ पे बोला जाएगा कंप्यूटर के द्वारा। तो खैर यहाँ पे आप कुछ भी चेंज कर सकते हैं, मैं इसे इतना ही रहने देता हूँ। अब इतना होने के बाद आपको क्या करना, फा-, फाइल में जाना है और सेव एज पे क्लिक करना है। सेव एज पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ भी नाम लिखना है, मैं लिख देता हूँ, अपना ही नाम लिख देता हूँ और उसके बाद डॉट, और यहाँ थोड़ा ध्यान दीजिएगा भी, बी और एस लिखना है आपको, भी, बी और एस लास्ट में डॉट देकर, और बस लिखना है। और उसके बाद आप इसे डेस्कटॉप पर ही सेव कर लीजिएगा। मैं इसे यहाँ से सेव कर देता हूँ। जैसे ही सेव कीजिएगा तो कुछ इस तरह का आपके पास एक छोटा सा फाइल बन के आएगा। अब इसे क्या करना है, कुछ नहीं करना, इसे यहाँ पे ही रहने दीजिए। आपको सर्च में जाना है, अगर विंडो सेवन यूज़ करते हैं तो रन कर लीजिएगा और एट है तो भी रन कीजिए, रन लिखकर सर्च कीजिए। और उसके बाद यहाँ पे आपको टाइप करना है, जिस तरह से लिखा हुआ उसी तरह से आपको टाइप करना है, S H E double L, फिर डबल डॉट जो होता है उसे लिखना है, फिर startup लिखना है और उसके बाद इसे लिखने के बाद आपको ओके करना है। ओके करने के बाद एक यहाँ पे कुछ नया तरह का विंडो खुलेगा, इसमें आपको इसे थोड़ा छोटा कर लेता हूँ और इसे राज वर्मा करके जो मैंने अभी फाइल बनाया था इसे कॉपी कर लीजिए और कॉपी करने के बाद इसे यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए। बस ये काम हो गया और इसे यहाँ से कट कर दीजिए और आपका काम हो गया दोस्तों। मैं यहाँ से रिफ़्रेश कर लेता हूँ। रिफ़्रेश करने के बाद एक छोटा सा और काम करना होगा आपको, कंट्रोल पैनल में जाइएगा और यहाँ पे सर्च में साउंड लिख लीजिएगा ताकि आसानी से मिल जाए। अगर आपको पता है कि साउंड कहाँ पे रहता है तो सर्च करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद सबसे ऊपर में है चेंज साउंड कार्ड सेटिंग, इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे साउंड पे क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे पहले से डिफ़ॉल्ट में विंडोज़ डिफ़ॉल्ट लिखा हुआ रहता है तो इसे आपको हटा देना है, आपको कर देना है नो साउंड और नो साउंड करने के बाद आपको यहाँ पे अप्लाई ओके कर देना है। यहाँ पे देखिए एक नीचे में इस पर टिक किया हुआ रहता है प्ले विंडोज़, तो अगर इस पर टिक किया हुआ रहेगा तो जो म्यूजिक होता है शुरू में स्टार्टिंग करते समय वो आएगा और नहीं रहेगा तो वो नहीं आएगा। खैर इससे कोई मतलब नहीं है, इसे टिक ही रहने दीजिए और यहाँ पे नो साउंड कर दीजिएगा और अप्लाई करके ओके कर दीजिए। अप्लाई करके मैं यहाँ से कर देता हूँ ओके। अब मेरा काम हो चुका है और कुछ हमें करना नहीं है। एक दो बार रिफ्रेश कीजिए और उसके बाद आप अपने विंडोज़ को स्टार्ट कर लीजिए, रीस्टार्ट कीजिए। जैसे ही रीस्टार्ट हो जाएगा तो वहाँ पे जो भी कुछ भी लिखा हुआ था ये आपका कंप्यूटर, आपका laptop bolega और आपको काफ़ी बेहतरीन लगेगा। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए आप इस चैनल के साथ जुड़ सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ। Thank you, धन्यवाद।